नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Girish Chandra Behera from Talcher district Angul. आज हम बात करेंगे Marketing के दो अलग अलग तरीकों के विषय में। ये दो तरीके हैं Traditional Marketing, यानी कि वो तरीका जो परंपरागत रूप से शुरुआती दिनों से ही इस्तेमाल किया जाता है, और Digital Marketing जो कि आज का सबसे ज़्यादा पॉपुलर Marketing का तरीका है। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विसेज Marketing में सस्टेन करें और अच्छा बिजनेस करें, इसके लिए Marketing बहुत ज़रूरी स्टेप होता है। Marketing एक अम्ब्रेला टर्म है जिसके अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स है। इन सभी एलिमेंट्स को किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस के लॉन्च होने के पहले से ही फॉलो किया जाता है। प्रोडक्ट या सर्विस के Marketing में बेचने की बात तक भी Marketing का प्रोसेस से ही चलाता ही रहता है। आइए अब समझते हैं Marketing का Traditional और Digital Marketing का बीच में अंतर क्या है। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि Traditional Marketing और Digital Marketing होती है क्या। क्या होती है Traditional Marketing? जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, Marketing करने का पारंपरिक तरीका। जब से प्रोडक्ट और सर्विसेज की Marketing शुरू हुई तब से जो तरीका इस्तेमाल में लाया जा रहा है वो है Traditional Marketing, यानी कि Marketing करने का पारंपरिक तरीका। इस तरीके से Marketing करने में जिन साधनों का इस्तेमाल होता है वो है पम्पलेट, पोस्टर, टीवी विज्ञापन, न्यूज़पेपर विज्ञापन, होर्डिंग इत्यादि। शुरुआती दौर में टेक्नोलॉजी इतने ज़्यादा विकसित नहीं हुई थी, जिसके कारणवश इंटरनेट इतना सुलभ नहीं था, नहीं Online प्रणाली से लोग इतने परिचित थे। इसलिए तब Marketing का सबसे लोकप्रिय तरीका पोस्टर लगाना, अखबार में विज्ञापन देना, टीवी में विज्ञापन देना, रास्तों में होर्डिंग लगाना इत्यादि ही थे, जिसके जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक प्रोडक्ट या सर्विस का जानकारी पहुंच सके। Traditional Marketing 1990 से पहले चल रहा था। Digital Marketing किसको कहते हैं? जैसे जैसे टेक्नोलॉजी विकसित होती गई, इंटरनेट सुलभ होता गया और लोग Online माध्यम से भली भांति परिचित होते गए, फिर Marketing का तरीका भी पारंपरिक से बदल के Digital हो गया। कह सकते हैं कि Digital Marketing परंपरागत Marketing का एक अपडेट वर्जन है और Digital Marketing में SEO, SEM, SMM, automation, email, WhatsApp marketing, social media marketing यानी कि Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, YouTube इत्यादि का उपयोग करके Marketing की जाती है। Traditional Marketing और Digital Marketing क्या है, ये बात तो हो गई और आप सब कुछ हद तक समझ भी गए होंगे दोनों एक दूसरे से अलग कैसे हैं, लेकिन अब दोनों के बीच में क्या अंतर है ये बात भी जान लेते हैं। आइए जानते हैं traditional marketing versus digital marketing. जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, Traditional Marketing का परंपरागत तरीका है और Digital Marketing एक तरीका है, Traditional Marketing का वो अपडेट वर्जन है, यानी कि आप कह सकते हैं वो Marketing का मॉडर्न तरीका है। एक समय में एक ही देश में या स्थान में टारगेट करके वो Traditional Marketing किया जा सकता है, लेकिन Digital Marketing एक समय में व्यापक स्तर पर ऑडियंस को टारगेट किया जा सकता है। Traditional Marketing वक्त और पैसा दोनों ही ज़्यादा लगता है, लेकिन Digital Marketing में कम वक्त और कम पैसा खर्च होता है और बेहतर रीच बनाई जा सकती है। आपको काफ़ी भाग दौड़ करनी पड़ सकता है, शारीरिक रूप से काफ़ी मेहनत वाला काम भी आप कर सकते हैं Traditional Marketing में, लेकिन Digital Marketing से आप आराम से घर बैठे भी आप कर सकते हैं, क्योंकि Marketing के इस तरीके में टारगेट ऑडियंस, समय, पैसा इत्यादि से संबंधित काफ़ी सीमाएं शामिल हैं, इसीलिए इसमें ब्रांड का नाम बनने में काफ़ी समय लग सकता है। लेकिन Digital Marketing, इसे Marketing के तरीके में रीच बहुत ज़्यादा होती है और वक्त, पैसा, भागदौड़ इत्यादि से संबंधित ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन नहीं होता, तो ब्रांड का नाम भी बहुत जल्दी बनता है। एनालिसिस करना थोड़ा मुश्किल होता है कि कितने लोगों तक हमारी बात पहुंची और टारगेट ऑडियंस से रिएक्शन मिल रहा है। लेकिन Digital Marketing में क्योंकि Online होता है तो एनालिसिस भी आसान होता है। बहुत सारे टूल्स होता है जिसके इस्तेमाल करके आसानी से समझा जा सकता है कि तरीका कितनी भी कारगर रहा और बहुत सारे Online माध्यम है, जैसे कि email marketing, affiliate marketing, E-Commerce marketing, ये बहुत सारे Online माध्यम से जो कि Digital Marketing को बहुत आगे ले जा सकता है। ये दोनों Marketing, Traditional Marketing और Digital Marketing से आपको पता लग गया है। सबसे बेहतर है Digital Marketing. मैं Digital Marketing सीख रहा हूँ Digital Azadi School से, Sandeep Bhansali सर से। आप लोग भी ये Digital Marketing सीखकर बहुत सारे multiple source of income generate कर पाओगे। ये है Traditional Marketing और Digital Marketing का बीच का अंतर है। ये टॉपिक आपको अच्छा लगता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक कीजिए, मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट दीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Please subscribe my channel and my video और बेल आइकन को दबाना मत भूले। इतने बोल के आज का ये वीडियो को मैं समाप्त कर रहा हूँ। नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।